हलो फ्रेंट्स अदि आपको मेरा वीडियो अच्छा लगे तो प्लीज सब्सक्राइब मैं चैनल्स एंड बेल नोटिफिकेशन बटन को आन करें फॉर लेटेस अपडेट्स एंड वीडियो को लाइक और शेयर करना ना भूले सब्सक्राइब में आप सभी का स्वागत है फ्रेंट्स आज का टॉपिक से अगे न्यूटन्स फारवर्ड इंटर्पॉलेशन फार्मूला का पार्ट टू है फर्स्ट पार्ट में हमने उसके फार्मूले और उसके प्रावलम को सिखा था अब इसमें हम क्या तरेंगे एक अन अब टेबल इस्टिमेट नंबर ओ इस्टुडेंट फो अप्टेंट म मक्स बित्विन 40 औन 45 पो सिफ मार्ट के बित्विन मार्स में जो भीस्टूडेंट यiping निम्पाटू जर्ट डिफरेंस टेबल की बाद है न्यूटन्स के तो हम फारवर्ड डिफरेंस टेबल को ड्रॉ करेंगे चैनल एमस्टूरियल का एंडॉइड एप साइब लेबल है तो आप प्लेइश्टोर से इसको डाउनलोड कर सकते हैं और निमेरिकल नासे कैसे करें क्योंकि यह इन डर्वल के थ्रू दिया हुआ ना स्टूडेंस तो हम कैसे इसको करें तो पहला इस वेरी इंपॉर्टेंट वर्क आउट रहेगा ध्यान रखेगा यह जो मार्क्स रेंज दिया हुआ है ना तो हम यहाँ पर लिखते हैं लेस दैन मार्क्स ध्यान रखिये एक इसको हम लेएंगे लेज्टेन मार्क्स तो लेज्टेन मार्क के साथ बनेगा तो जो पहले इंटर्वल के सबसे उपर वाला पॉर्शन होगा वही हम उसको लेएंगे less than mass so less than मतलब आगया पहला 40 दूसरे का आएगा उपर वाला 50 तीसरे का 60 उसके बाद 70 उसके बाद 80 अब यह जो है इस नंबर आफ इस्टूडेंट मतलब ही हमारा फिक्वेंसी दिया हुआ है एफ ठीक है तो पहले लिख लेते हैं फिर बात करेंगे अपर एफ है थर्टीवन फॉर्टी टू फिप्टीवन थर्टीफाइव थर्टीवन बट अब यहां पे एक क्लियर हमें वर्काउट यह करना है ध्यान रखेगा यह जो थर्टीवन है ना थर्टीवन इन दोनों के बीटीविन है लेकिन हमने वर्काउट क्या लिखा है लेज दैन यह है लेज दैन ठीक है लेज दैन मास तो अब इंपोर्टेंट यह तो ठीक है लेकिन अब लेज दैन फिप्टी में क्या आएगा लेज दैन फिप्टी में यह दोनों टम्स आ जा में तो टोटल आ जाया फिर से यहां से यहां तक और फिर लेंगे तो इसके लिए क्या करना बढ़ता है एक कॉमुलेटि कुमुलेटि फिक्वेनसी कैसे वर करते एंद हम इसमें आड्ट कर देंगे 拜拜 लिए 73 को इसमें आड्ट कर देज़ें ये दोनों इसमें आड्ट हो जाएंगे तो sollen नाइन हो गया दिन दो पांच हो गया 159 फिर यह इसमें आइड हो जाएगा ठीक है तो अब यह देख लीजिए जीरो पांदेनाट नो एक सो नबे ठीक है यह हमारा टेबल बन गया तो अब यह जो बनेगा f of a से स्टार्ट होगा तो f of a हमारा यह मिल गया तो यह बहुत ही इंपॉर्टेंट पॉइंट था कि यह देखना यह जो कॉलम है इसी पर डिपेंट करता है यह जो यह जो वैलू दी हुए इन रेंज दिया हुआ है बट हम जो लिख रहे हैं वह क्या है लेज दिन माक्स की बात हो रही है तो लेज़ दिन माक्स में यह इस तरह से सिक्वेंस बनेंगे तो यह बहुत ही इंपॉर्टेंट है इसको आप ध्यान में रखिएगा कि हमें वर्क आउट कैसे करना थीकि इस तरह जब इंतर्वल दि 212 ठीक है 442 फिर अब देखिए 124-73 ठीक है तो कितना आ जागा 51 159-124 ठीक तो 35 next 190-159 31 ठीक है यह मिल गए यह तो continue a value मिलेगे हमें अब आएगे हम delta square f of a तो अब इसमें से इसको घटा देजे 51-42 ठीक तो 11 में से 29 ठीक यहां वे 40 ठीक है नाइन बच गया उसके बाद अब इसकी value आएगी तो 35-51 तो फोर सरी 11-5 गया 6 ठीक यहां भी 4 इस 1-16 ठीक नेक्स 31-35-4 यह बन गया नेक्स डेल्टा क्यू एफ आफ आफ ए सेम वर्क तो यह जाएगा माइनस 25 और यह हो जाएगा आपका बार 12 ठीक यह मिल गया आए नेक्स डेल्टा पावर 4 एफ आफ ए तो डेल्टा पावर एफ आफ आफ ए ट्वेल और यहां हो जाएगा 37 तो 37 हो गया तो अब हम जो वर्क आउट लेते हैं मारा जो सब से टॉप बैलू होते उसको लेते है यह ले लिएंगे यह होगा यह लिया जाएगा यह लिया जाएगा यह लिया जाएगा तो यह सबसे टॉप पॉली वैलू को हम यहां पे कंसिडर कर लिए एफ एक इस बात हो गई अब इंपोर्टेंट पॉइंट से स्टुडेंस की हमें वर्क आउट नेक्स तिंग क्या कर लिए यू निकालना है जो Newton's forward difference फार्मूले है उसमें new की बात करनी है तो हम पहले X X की बात कर लें इन दोनों range में सबसे जो पूछा गया है में 45 पूछा गया है जोकि 40 already included है तो कोई problem नहीं है तो X की value हम 45 वे लेंगे एच कितना होगा, width of intervals है, कितने का gap है, 10-10 का gap है, तो h का मान 10 हो गया, a का मान हमारा हो जाएगा 40, ठीक, तो u, x-a upon h, so 45-40 divided by 10, तो u is equal to, मिल गया, हमें 0.5, u का मान मिल गया, 0.5, u is important था, कि u का मान हमें क्या मिल गया, 0.5, अब जब table भी draw कर लिया, उसके बाद u भी निकाल लिया, तब हम आएंगे formula में, जो हमारा formula है, उसमें हम बात करेंगे, neutrals forward interpolation formula, और उसमें रखने का प्रयास करेंगे, ठीक है? तो यहां लिख देता हूं मैं, चेक, तो formula, neutrons, forward, interpolation, formula, ठीक, तो everyone is f of x is equal to, you know, f of a plus, u delta f of a plus, u into u minus 1 upon 2 factorial delta square f of a plus, u u minus 1, u minus 2, 3 factorial delta qf of a and plus, u u minus 1, u minus 2, u minus 3 factorial 4 delta power 4 f of a, यह हो गया हमारा formula, अब इसी formula में सिर्ण रख देना है, मान सभी, और calculate कर लेना है, तो आगे, ठीक है, तो f of x, f of 45, ठीक, f of a हमारा यहां पे है, that is a 31 plus f of u is 0.5 into abdekhi f delta fa delta fa is 42 plus u to 0.5 here 0.5 minus 1 divided by 2 factorial 2 is 2 delta square fa 9 plus यहां पर आज़े 0.5 0.5 minus 1 0.5 minus 2 factorial 3 is 6 3 is 6 delta qf minus 25 thick and abhyaathe ya haphe is ki baanth karte hoon 0.5 0.5 minus 1 0.5 minus 2 next 0.5 minus 3 thick and upon 24 factorial 4 or delta square this is 37 37 in k into that is into 37 ठीक है तो अब इसको modify करना है simplify करना है तो आप kLC पे directly कर सकते हैं कि what is the answers ठीक है यह जो होगा तो हमें जो मिलेगा एफ आफ फॉर्टी फाइव एफ फॉर्टी फाइव फॉर्टी फाइव जो मिलता है students near about यह मिलेगा 47.86 एक सेवन टू नियर अबाउट यह वैलूस हमें मिल जाएगी ध्यान रखेगा तो इसको जब आप simplify करेंगे तो यह मिलेगा और इसका यह नियर अबाउट हम लेख सकते हैं इसको 48 ठीक है एफ फॉर्टी फाइव मतलब क्या हुआ इसका कि जो number of students है less than 45 कितने है 48 है इस very important clause है कि number of student less than 45 कितने हो गया हमारे 48 है और number of student less than 40 कितने है 31 है question में पूछा गया है आपसे number of student between 40 and 45 तो हम क्या करेंगे इस 40 वाले को मैंस कर देंगे सिंपल सी बात है तो तो इसका मतलब क्या होता है यह लिखता हूँ नमबर ओफ इस तुदेंट ठीक है गटिंग मार्क्स लेस दैन 45 इस इगल तो 48 तिक नमबर ओफ इस तुदेंग गटिंग मार्क्स लेस दैन 40 40 is 31 थिक तो अब आइस 48 में यह भी इंक्लूड है तो नमबर आफ स्टुदेंट्स गेटिंग मार्क्स बीट्विट्विन 40 एन 45 इस इकल तो 48 माइनस 31 17 तो यह हो गया मारा टोटल इस चैप्टर इस क्वेशन का सुलुशन इस वेरी इंपोर्टेंट इन लॉजिकली क्वेशन से इसको हैं इसको हैंडल कैसे करना है इस इंपोर्टेंट था तो पहले क्वेशन को सबजीए फिर क्वेशन को सॉल करें थिक है तो आई इस पेक और क्वेशन करने का प्रियास करतें इस क्वेशन नमबर student between them तो अब questions है यह अब very important दियान रखेगा total number of student कितने है हमारे पास hundred है या लेडी दिये दिगा हो है यहां पर ठीक है अब questions यह है कि number of student who got more than 55 marks 55 marks more than तो अब हम क्या कर सकते है हम क्या करेंगे student पहले हम less than 55 निकाल लेंगे जैसे पिछले question का table मना था वैसे ही बनाना है उसमें कुछ changes हो गरें नहीं करने है तो पहला हम क्या करेंगे कि less than 55 number of student निकाल लेंगे उसके बाद hundred में से minus कर देंगे यह दियान रखेगा जो हम less than निकाल लेंगे तो hundred में से minus कर देंगे तो हमें मिल जाएगा number of student who getting who got the more than 55 marks ठीक एक simple सा logically concept टेबल बनाएंगे और work out कर लेंगे ठीक है और question second की यह दे स्टुडेंट्स आप number of marks secure by the range of 36 to 35 तो पहले उसमें भी प्रोसेस वही रहेगा पहले हम पहले की बात कर लें उसको बाद दूसरे की बात करेंगे simply logically first to draw the construct the forward difference table construct the forward difference table okay तो प्रोसेस वही less than marks पिछले questions मैंने टेबल मना था वही टेबल बनाना है less than that is a 40 50 60 70 80 ठीक फिक्वेंसिव एफ की बात ही यहां पर एफ जो रिंज दिया हुआ है 25 35 22 11 and 7 work out एंगे less than है तो यह तो अब हमने एक समना आएंगे हम कॉमलेटी फिक्वेंसी का columns is very important होगा कॉमलेटी फिक्वेंसी that is f of a से start हो गया पहला तो यह रहेगा है तो 93 और यह टोटल 100 और यह अलेटी 100 स्टुडेंट्स हैं अलेटी कुशिंस में दिया हुआ है तो जो कॉमलेटी फिक्वेंसी का लास्टेबल है इंपॉर्टेंट है वर्क आउट वहीं यह जो रेंज है इनके बिट्वीन है जब हम इसको आएंगे तो इन दोनों में सब्ट्रेक कर दीजिए 65 60-25 ठीक तो 60-25 इस 35 तो अभी डारेक्टली में लिख देता हूं इन दोनों का डिफ्रेंस 35 इन दोनों का डिफ्रेंस कर लेना है 22 का डिफ्रेंस 11 का डिफ्रेंस 7 ठीक है यह हमारा डिफ्रेंस इस निल गया अब यहां से डेल्टा स्क्वार अफ आफ का कॉलम बनेगा इन दोनों का डिफ्रेंस तो 35 3 और यहां पे आपका हो जाएगा 1-13 11-22-11 और माइनस 4 एडियर माइनस 11-13 डेल्टा क्यूव और व्हां तो माइनस 11 प्लस अदिन टू जाएगा और यह जाएगा हमारा माइनस 4 माइन प्लस 11 तो 7 ठीक है यह बन गया हमारा अब next delta power 4 f of a ठीक तो 5 अब यह जैसे यह table हमारा बन गया तो अब हमारा जो workout होगा सबसे पहला यह top poly values को लेना है क्योंकि हम forward difference table use करने है तो यह हमें values लेंगे अब इसके बाद अब यू को निकाला है यू निकालेंगे फिर after the next work out करेंगे तो x जो पूछा गया आपसे 55 ठीक है एच कितना है 10 है ठीक है ए एज़ियर that is a cumulative जो हमारा आर्गोमेंट है और आर्गोमेंट के जो स्टाइटिंग वैल्व है वो 40 है तो a is equal to 40 so u is equal to 55 यह हमें फार्मूला बता है x minus a upon h so 55 minus 40 by 10 so u is equal to 1.5 यू जो इंपोर्डेंट था Newton's forward difference table में यू तो यू मिल गया अब हम फार्मूले की बात कर लेंगे ठीक है ठीक है फार्मूला फ of x is everyone is no the f of a plus u delta f of a plus u into u minus 1 2 factorial delta square f of a plus 4 tak hai to u u minus 1 u minus 2 3 factorials next is delta qf of a plus agla next u u minus 1 u minus 2 u minus 3 factorial 4 delta power 4 f of a यह मिल गया अब इसमें मान रखना में और evaluate करना है ठीक है तो रख देते हैं f of 40 sorry 55 is equal to that is 55 f of a यह मिल गया इस 25 plus u is 1.5 1.5 into delta f of a this is a 35 plus u into u minus 1 to 1.5 1.5 minus 1 upon 2 factorial 2 delta q plus 1.5 1.5 minus 1 1.5 minus 2 factorial 3 6 into delta q into 2 plus 1.5 1.5 1.5 minus 1 1.5 minus 2 1.5 minus 3 divided by 24 factorial 4 into this 5 तिक तो अब f of 55 का मान अब इसको simplify करिए तो जो result हमें मिलेगा that is a simplify आपको calculator में KLC में easily आप कर सकते है तो आप इसको simplify करिए that is a result आएगा आपका 72.61 यह जो हम इसको जब simplify करेंगे तो हमें result मिल जाएगा 72.61 मतलब near mode is just 73 तो मतलब यह हो गया कि number of students less than 73 sorry less than 55 marks कितने है 73 है तो अब more than 55 कितने होंगे 100 minus 73 ठीक है तो यह चीज़े मैं अभी यहां से हटा दे रहा हूं आपको ठीक है इसकी हमें जरुवत पड़ेगी ठीक तो नमबर आफ स्टूदेंट्स गेटिंग मास less than 55 is equal to 73 ठीक है तो लेस दन 55 है 73 तो नमबर आफ स्टूदेंट्स गेटिंग मार्क्स मोर दैन 55 is equal to 100-73 ठीक है क्योंकि टोटल हंड्रेट है तो उसमें से हम मोर दैन के लिए निकालने हैं तो उसमें से माल्स कर देंगे तो दैट इस रिजल्ट इस एंसर इस वेरी इंपोर्टेंट लॉजिकली कंसाप्ट ठीक है तो आएए अब यह हो गया अब नेक्स की बात करते हूं अब देखें दूसरे कुशन के बात करना है स्टूडेंट्स ध्यान रखेगा करके नंबर आप स्टूडेंट हूँ सिक्योर्ड द मार्क्स इंद रेंज आप 36 तो 45 ठीक है जो हमने कॉलम बनाया था इस लेज दैन 40 ठीक है लेज दन 40 तो जो 36 निकालना है लेज दन 40 जो हमा सब्सक्राइब कर लेते हैं जो हमारा कुश्यंस है 30 to 40 में रेंज है हमारा 25 इस्टूडेंट्स का ठीक है बाकी के जो होंगे अलग बात है एन 40 to 40 50 में रेंज दिया हुआ है 35 and so on अब ध्यान रखे यह जो रेंज दिया हुआ है न करना कि 30 to 40 के भी रेंज में 25 इस्टूडेंट है लेकिन 36 से कम कितने है या तो वो हमें पता नहीं है तो हमें वो निकालना पड़ेगा तो म्यानी बात वो तो हमें find out करना पड़ेगा तो हम क्या निकालेंगे number of student less than 36 next number of student less than 45 and फिर after work तो table में कुछ changes नहीं होंगे table तो हमारा same रहेगा but another value is changes ठीक है तो अब दो वर्क करना पड़ेगा आपको यहां पर जो है marks getting less than 36 और यहां पर लिकालेंगे number of students getting less than less than 45 दो चीज़े करने आपको तो ध्यान रखेगा बाकी के workout वहीं रहेंगे but you change हो जाएगा अब यहां पर हमारा x क्या होगा 36 यू हमें निकालना है एच हमारा 10 है यह लेडी हमारा 40 रहागा जो कॉलम्स में हमने बनाया हुआ लेज दिन वह 40 है no problem है तो यू इस इकल टू हो जाएगा आपका 36-40 by 10 तो हो गया minus 0.4 U का में मिल गया U is equal to क्या मिल गया minus 0.4 टिक नेक्स इसमें क्या मिल जाएगा number of students x हमारा हो गया 45 A है 40 H कितना है 10 है तो U is equal to क्या मिलेगा नहां रखेगा U is what U मिल गया हमारा 45-40 by 10.5 U के ही मात करनी थे जब U मिल गया था हमें formula पता है formula में हम रख देंगे sample सा f of x is equal to जो है f of a plus U delta f of a plus U into U minus 1 factorial 2 delta square f of a plus U U minus 1 U minus 2 factorial 3 delta qf of a plus U U minus 1 U minus 2 U minus 3 factorial 4 delta power 4 f of a तो जो table है वो सब सारी values तो same ही रहेंगे ये इसमें कुछ changes नहीं करना है आपको तो ये values हम रख लेंगे तो ये हमारा मिल जाएगा f of 36 is equal to what same conditions यहां पर apply करना है आपको जहां रखेगा this is conditions को apply करिए तो यहां पर भी वही work out होगा f of x U plus U delta f of a plus U into U minus 1 2 factorial delta square f of a plus U U minus 1 U minus 2 3 delta q f of a plus U U minus 1 U minus 2 u minus 3 factorial 4 delta power 4 f of a थिक तो इसके लिए U क्या रखना है 0.5 रखना है इसके लिए U क्या रखना है 0.4 रखना है तो यह जो result मिलेगा f of 36 का मैं हमको निकाल लो f of 36 मिलता है 7.86 4 जब इसको आप simplify करेंगे तब यह मान रख दीजे पहले U का मानिहां पर क्या रखना है और बाकी की जो values है वह हमने जो पिछला table construct किया हुआ है उस table से ही write करना है तो मिलता है near about 8 f of 36 कितना मिला 8 यहां पर हम बात करेंगे f of 45 की f of 45 हमारा क्या मिलेगा यू यह रखना है ध्यान रखेगा U की values तो यह मिलेगा हमारा 45 इस फॉट्टी फॉर इंगा है 44.05 मिलता है यह फॉट्टी फॉर मिले रहा हमें तो यह नंबर आफ इस्टूडेंट्स मिल गया 45 से कम कितने है फॉट्टी फॉर है 36 से कम कितने है एट है ठीक है तो questions यह हो गया हमारा इसका solution कि the number of students getting marks less than 45 is equal to 44 tick next number of student getting marks less than 36 is equal to 8 tick to between legal is a number of students getting marks between number of students getting marks marks between 36 and 45 तो कितना होगा 44 minus 8 36 तो अब यह जो हो गया result कि जो marks हमें मिल रहे है 44 फॉर्टी फॉर्टी फाइब और 36 के between कितने students है 36 तो यह total procedure हो गया इस तरह के questions को handle करने का तो आप और books में ऐसे तरह के questions range आप दिये होंगे उनको process करिए सिंप्लिफाइ करें तो टेक केर्स थैंक यू बाय बाय जय हिन्द्ट